एवरीवन, क्या हाल चाल? Welcome to Unacademy NEET toppers. My name is nitesh devnani और केमिस्ट्री एजुकेटर एंड मेंटोर। हमारी एक सीरीज चल रही है जिसमें प्रीवियस unsat के, आ, पेपर्स के जो क्वेश्चन है वो मैं आप लोगों को करवा रहा हूं। question of the day करवाता हूं unsat का, और इससे आप लोगों को आइडिया लग रहा है कि किस तरीके से आप लोगों को unsat की प्रिपरेशन करनी चाहिए और कौन से टाइप के क्वेश्चंस हमारे पूछे जाते हैं। ठीक है, unsat आप लोगों को देना है, बहुत अच्छे से दीजिए, अच्छे से उसकी प्रिपरेशन करिए और एक हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप लीजिए हमारे साथ एब्सोल्युटली फ्री में। प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा, तो उसमें आप एब्सोल्युटली फ्री हमारे साथ एक क्लोज्ड एनवायरनमेंट में पढ़ सकते हो। ठीक है, चलिए इस पर्टिकुलर वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि क्या क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है। ठीक है, आराम से क्वेश्चन पढ़ेंगे वीडियो को पॉज करते हुए, और सबसे पहले देखो क्वेश्चन कौन से टॉपिक से, कौन से चैप्टर से है। ठीक है, और फिर क्वेश्चन में पूछना क्या चाह रहा है इसका हम लोग पता लगाते हैं। देखो क्या बोल रहा है, आराम से पढ़िए क्वेश्चन क्या बोल रहा है। One mole of iodoform reacts with Ag according to the given reaction to produce a gas, to produce a gas whose volume at NTP is इतना, whose volume at NTP is, अच्छा वॉल्यूम पूछ रहा है, ठीक है, वॉल्यूम में अपन को चार ऑप्शन दे रखे हैं, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। ठीक है, और इक्वेशन भी दे रखी है, देखो ये तो कितनी अच्छी बात हो गई, कितनी अच्छी बात हो गई, इक्वेशन दे रखी है, ध्यान से देखो इक्वेशन बैलेंस्ड है, ध्यान से देखेंगे तो इक्वेशन भी बैलेंस्ड है। कौन से चैप्टर से क्वेश्चन है ये बेटा? आपका मोल कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन है, करेक्ट। ये कौन से है बेटा? मोल कॉन्सेप्ट से आपका ये क्वेश्चन हो गया। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। अब देखो ये मोल कॉन्सेप्ट के भी अगर मैं आपको बताऊं कि कहां से है, तो ये स्टोशियोमेट्री से है, ये स्टोशियोमेट्री से हमने, हम लोगों ने बेटा आ, सारथी बैच में भी ये चीज पढ़ाई करी है, और अगर आप मेरे साथ प्लस या आइकॉनिक पे पढ़ रहे हैं तो गुरुकुल और संकल्प दोनों में ही मैंने आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट पढ़ा रखा है। वीडियो पॉज करो, आराम से अटेम्प्ट करिए। इक्वेशन आपको दे रखी है, बैलेंस्ड दे रखी है। एक बार मैं आपको इक्वेशन लिखता हूं, नेक्स्ट पेज में मैं सॉल्व करता हूं। देखो क्या दे रखा है, दो मोल आए आयोडोफॉर्म के, ठीक है, इसने किसके साथ रिएक्ट करा, देखो किसके साथ रिएक्ट करा, सिल्वर के साथ करा, और कित-, कितने मोल से सिल्वर के, छह मोल्स, कितने मोल से सिल्वर के। अच्छा फेज भी लिखते हुए चलते हैं, this is in solid phase, ठीक है, सिल्वर बोल रहा है, सिल्वर भी क्या है, सॉलिड फेज में लिया है भाई ने, ठीक है, और ये रिएक्ट करके देखो क्या बना रहा है, देखो रिएक्ट करके क्या बना रहा है, ये बना रहा है AgI छह मोल्स और C2H2 gas, six moles बन रहे हैं AgI के, which is again solid, और C2H2 बन रहा है जो कि गैस है। ये इक्वेशन लिख दी हमने, जो बोल रहा है वो लिखते चलो, जो जो बोल रहा है वो लिखते चलो। अब सीधा सीधा देखो कि कितने मोल्स हैं, सीधा सीधा देखो यहाँ पे कितने मोल्स दे रखे हैं, कितने मोल्स दे रखे हैं बेटा, एक मोल दे रखा है आयोडोफॉर्म का, बहुत अच्छी बात है। तो क्या करा करो, इक्वेशन बैलेंस्ड है, अगर नहीं होती तो हम कर लेते हैं। अब हमको एक मोल इसका दे रखा है, तो चुपचाप इसके नीचे एक मोल लिख दीजिए, हो गया काम, एक मोल लिख दिया, ठीक है सर, ठीक है सर। अब क्या करें, अब जरा देखो स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, यहाँ पे आप ध्यान से देखो तो क्या यहाँ पे ये दो मोल हैं? हाँ जी, दो मोल आयोडोफॉर्म के। अब देखो यहाँ पे अगर देखोगे आप तो गैसियस प्रोडक्ट की बात हो रही है। कौन से प्रोडक्ट की बात हो रही है? गैसियस प्रोडक्ट की। तो क्या गैसियस प्रोडक्ट आपको ये दिख रहा है? क्या गैसियस प्रोडक्ट आपको ये दिख रहा है? हाँ जी सर दिख रहा है। तो स्टोशियोमेट्री हमें ये बता रही है दो मोल आयोडोफॉर्म के रिएक्ट करते हैं तो एक मोल C2H2 का बनता है, हाँ या ना? यहाँ पे देखो ना बेटा, ये दो मोल CH3 के रिएक्ट करते हैं to form one mole of C2H6। बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो क्या मैं ये चीज लिख सकता हूं, दो मोल आयोडोफॉर्म के रिएक्ट करते हैं to form one mole of C2H2। सही बात है, सही बात है, सही बात है। क्वेश्चन में हमें कितने मोल्स दे रखे हैं? देखिए क्वेश्चन में हमें कितने मोल्स दे रखे हैं, इसके एक मोल दे रखा है। तो इसका मतलब एक मोल CHI3 का आयोडोफॉर्म का कितने मोल C2H2 देगा? आप यूनिटरी मेथड लगाइए, यूनिटरी मेथड लगाओ, क्या लगाओगे? One by two into one mole किसके? C2H2। वैसे भी यार डायरेक्टली भी सोच सकते थे, इतना करने की भी जरूरत नहीं है, है ना, वो तो मैं समझा रहा हूं आपको, तो मैं इतना कुछ कर रहा हूं, डायरेक्टली भी कर सकते हैं। देखो दो मोल आयोडोफॉर्म के एक मोल C2H2 का दे रहा था, तो रेशियो क्या है? टू इस टू वन का। तो अगर यहाँ पे एक मोल है तो यहाँ पे ऑब्वियसली उसका आधा होगा, यहाँ पे ऑब्वियसली उसका आधा होगा, हाफ मोल होगा, ठीक है। और वो हमारे इस कैलकुलेशन से भी आ गया। तो कितने मोल आ गए बेटा इसके? हाफ मोल आ गए। हाफ मोल किसके आ गए बेटा? C2H2 के। अब आपसे मोल्स पूछे हैं क्या? नहीं, आप देखो सवाल पढ़ो, सवाल अब जब पढ़ोगे तो बोल रहा है मोल नहीं बताने आपको, आपको बतानी है वॉल्यूम एट एनटीपी। तो अगेन हम लोगों ने एक चीज पढ़ रखी है कि अगर एक मोल है किसी भी गैस का, कहां पे एट एनटीपी ले लो या एसटीपी ले लो, है ना, एट एनटीपी दे रखा है क्वेश्चन में तो एनटीपी कितना ऑक्यूपाई करता है? 22.4 लीटर, 22.4 लीटर। अगर एमएल में लेना है तो इसे एमएल में ले लीजिए 22400 एमएल, एमएल में लेना है तो इसे लिख दो two two four, two two four double zero M L, बिल्कुल सही है। आपका, आपके पास देखो कितना मोल आया, हाफ मोल। आपके पास देखो कितना मोल आया, हाफ मोल। तो सीधा सीधी बात है, half mole of a gas at STP कितना ऑक्यूपाई करेगा बेटा? एक मोल अगर two two four double zero M L कर रहा है तो हाफ कितना करेगा? Two two four double zero into half. यहाँ पे कितना आ गया? One one two double zero M L. अब जरा ऑप्शन देखिए, अब जरा ऑप्शन देखो क्या ये लिख रखा है क्या, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, हाँ जी थर्ड ऑप्शन है ना, थर्ड ऑप्शन है ना, राइट। तो इस तरीके से बेटा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं unsat में। ऐसे और भी यार मैं वीडियोस लाते रहूंगा, कमेंट में मुझे बताइएगा आपको ऐसे वीडियोस कैसे लग रहे हैं और आपकी कैसे हेल्प कर रहे हैं ये unsat की प्रिपरेशन में, ठीक है। तो unsat बेटा सभी बच्चों को देना है, स्कॉलरशिप टेस्ट है, अच्छे से दीजिए, ऑफलाइन भी है बेटा ये, लगभग लगभग दो लाख से ऊपर स्टूडेंट इसे दे रहे हैं, ठीक है।
तो आप लोगों को भी देना है, एक ऑल इंडिया लेवल का बहुत बड़ा एग्जाम हो जाएगा और एक अच्छी प्रिपरेशन, अब एक हमें पता चलेगा कि हमारी प्रिपरेशन किस तरीके से चल रही है। तो ऑफलाइन भी है, ऑनलाइन भी है। आपको क्या करना है, स्पार्टन कोड लगाना है और इसमें एनरोल हो जाना है। आपका एग्जाम अच्छा जाएगा और आप लोगों को 100% तक स्कॉलरशिप हमारे साथ में मिल सकती है। तो आपको प्लस और आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन पूरा फ्री मिलेगा। आप लोग हमारे साथ क्लोज्ड एनवायरनमेंट में absolutely free with no charge आप हमारे साथ पढ़ सकते हैं, ठीक है। अच्छा, एक बेटा आप लोगों को रैंकर्स ग्रुप में भी आपको ऐड किया जाएगा, जिसमें इंडिया के जो टॉप एजुकेटर्स हैं वो आपको गाइड करते हुए चलेंगे, वो आपको पढ़ाते हुए चलेंगे, ठीक है। और लकी विनर्स को बेटा यूरो स्पेस सेंटर में भी जाने का मौका मिलेगा। टेस्ट डेट क्या है बेटा, एट्थ एंड फिफ्टींथ अक्टूबर है। तो एक बहुत अच्छे लेवल का इंडिया लेवल का एग्जाम हो रहा है। दो लाख से स्टूडेंट, दो लाख से ज्यादा स्टूडेंट देने वाले हैं। तो सभी बच्चों को इसमें एनरोल करना है। स्पार्टन कोड लगा दीजिएगा और यहाँ पे आप लोग एनरोल हो जाओगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप लोग बिल्कुल एनरोल हो सकते हैं। मुझे कमेंट करके जरूर बताना इस वीडियो से आप लोगों की कितनी हेल्प हो रही है। लाइक करिएगा इस वीडियो को, शेयर करिएगा and make sure you subscribe to our channel. Alright, चलिए अच्छे से पढ़ते रहिए। Till then take care everyone, have a great day, see you guys, bye bye.